साथियों नमस्कार, TEACHERSHIP में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों इस video में हम देखेंगे टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम संबंधी महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ IMP MCQ जो एग्जाम की तैयारी हेतु बेहद इंपॉर्टेंट रहेगा। साथियों हमने इसके पहले वाले video में इस अधिनियम का पूरा कॉन्सेप्ट देखे थे। यदि आप ये नहीं देखे होंगे तो ज़रूर देखें, क्योंकि इस अधिनियम का कॉन्सेप्ट क्लियर होने के बाद ही यह वस्तुनिष्ठ प्रश्न और भी ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है। तो चलिए दोस्तों बिना देर किए video को स्टार्ट करते हैं। तो इस अधिनियम के तहत सबसे पहला जो क्वेश्चन देखने वाले हैं साथियों, पहला क्वेश्चन है हमारा, छत्तीसगढ़ टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 को संपूर्ण छत्तीसगढ़ में कब से लागू किया गया? तो निश्चित रूप से दोस्तों यदि इसके पहले वाले video, इसका कॉन्सेप्ट वाला video देखे होंगे तो आपको आंसर पता चल गया होगा। फिर भी एक बार ऑप्शन को देखते हैं। ऑप्शन ए है 26 सितंबर 2005 से, ऑप्शन बी है 30 सितंबर 2005 से, ऑप्शन सी है 16 दिसंबर 2005 से और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो निश्चित रूप से दोस्तों इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी जो है 30 सितंबर 2005 से पूरे छत्तीसगढ़ में इस अधिनियम को लागू किया गया है। याद रखिएगा साथियों। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। छत्तीसगढ़ टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 को राज्यपाल द्वारा कब स्वीकृति प्रदान की गई? तो याद रखिएगा साथियों इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा 26 सितंबर 2005 को। याद रखिएगा इस अधिनियम का स्वीकृति, इस अधिनियम को स्वीकृति जो है राज्यपाल के द्वारा दिया गया। आगे बढ़ते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। छत्तीसगढ़ टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 में कुल कितने धाराएं हैं, धाराओं की संख्या कितनी है पूछा जा रहा है साथियों। तो निश्चित रूप से आपको पता होगा, तो इसका आंसर जो है ऑप्शन बी होगा साथियों, 16 धाराएं होती है, 16 धाराएं इस अधिनियम में है साथियों। याद रखिएगा टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम में कुल 16 धाराएं हैं, याद रखिएगा। इसका आंसर जो है ऑप्शन बी होगा। आगे बढ़ते हैं, छत्तीसगढ़ टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 की किस धारा में टोनही शब्द को परिभाषित किया गया है? तो याद रखिएगा साथियों जो है टोनही शब्द को परिभाषित किया गया है तो ऑप्शन बी जो है इसका आंसर होगा साथियों, धारा 2 के उपधारा पहले में जो है टोनही शब्द को परिभाषित किया गया है। और वही धारा 2 उपधारा 2 की बात करें तो पहचानकर्ता का जो है पहचानकर्ता शब्द को परिभाषित किया गया है। और वही 2-3 में देखा जाए तो ओझा को परिभाषित किया गया है। आगे हम इसमें महत्वपूर्ण एमसीक्यू क्वेश्चन कर रहे हैं, उसमें इस, इस, इससे संबंधित प्रश्न भी देखेंगे। और वही 2-4 में देखा जाएगा तो हानि शब्द का परिभाषित किया गया है। और वही 2-5 में देखा जाए तो संहिता शब्द को परिभाषित किया गया है। इस प्रकार दोस्तों जो है धारा दो के तहत उपधारा की संख्या पाँच है, याद रखिएगा। तो इसका जो आंसर है साथियों, धारा दो है और उसकी उपधारा एक है, अर्थात धारा दो एक में टोनही शब्द को परिभाषित किया गया है, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन बी होगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, छत्तीसगढ़ टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 की किस धारा में ओझा शब्द को परिभाषित किया गया है? तो अभी हमने इसके पहले वाले वीडियो सॉरी इसके पहले वाले प्रश्न में चर्चा भी किए हैं साथियों कि धारा दो के तीन उपधारा में जो है ओझा शब्द को परिभाषित किया गया है, इसलिए जो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, इस अधिनियम के अनुसार ओझा से क्या अभिप्रेत है, याद रखिएगा, क्या अभिप्राय पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए देखते हैं, वह जो टोनही द्वारा किए गए प्रभाव को समाप्त करने का दावा करता हो। ऑप्शन बी देखते हैं, वह व्यक्ति जो टोनही को कुछ हद तक प्रभावित कर सके। और ऑप्शन सी देखते हैं, वह व्यक्ति जो टोनही से संबंधित हो। और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो निश्चित रूप से दोस्तों इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए होगा, वह जो टोनही द्वारा किए गए प्रभाव को समाप्त करने का दावा करता हो, अर्थात झाड़ फूक करने वाले बैगा या देवार जो है, इसका आंसर होगा साथियों, उसे जो है ओझा शब्द से परिभाषित किया गया है या ओझा का भावार्थ जो है ये होता है। ऑप्शन ए इसका जो है आंसर होगा साथियों। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी व्यक्ति द्वारा स्वयं को ओझा के रूप में उपदर्शित करने पर दंड का क्या प्रावधान है कहा गया है साथियों। तो निश्चित रूप से इसका जो इसके पहले वाले वीडियो में हमने इसे भली भांति समझे थे, तो निश्चित रूप से आप सभी को पता चल गया होगा इसका आंसर कि आंसर बी होगा, पाँच वर्ष का कठोर कारावास और साथ ही साथ जुर्माना भी किया जाएगा, ये प्रावधान है साथियों ओझा के लिए। याद रखिएगा, झाड़ फूक करने वाले के लिए या फिर किसी भी टोनही को टोनही को बताकर उसे उपचारित करने के लिए जो है दोस्तों दंड का प्रावधान रखा गया है। तो इसका आंसर जो है ऑप्शन बी होगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, छत्तीसगढ़ टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 में टोनही से क्या अभिप्राय है पूछा जा रहा है साथियों। तो ऑप्शन ए देखते हैं भूत, ऑप्शन बी जादूगर, ऑप्शन सी काला जादू का जानकार और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो निश्चित रूप से दोस्तों इसका जो आंसर होगा काला जादू का जानकार जो है टोनही से अभिप्राय बताया गया है इस अधिनियम के तहत। और आगे बढ़ते हैं साथियों, ऑप्शन क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। छत्तीसगढ़ टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 के अंतर्गत हानि में शामिल है, हानि शब्द का हानि शब्द को परिभाषित किया गया है। तो याद रखिएगा दोस्तों इसमें जो है ऑप्शन ए देखते हैं शारीरिक व मानसिक नुकसान, ऑप्शन बी है आर्थिक नुकसान, ऑप्शन सी है प्रतिष्ठा को नुकसान, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो याद रखिएगा साथियों इसका जो आंसर होगा उपरोक्त सभी होगा, जिसे जो है दोस्तों धारा दो के उपधारा चार के तहत बताया गया है, हानि शब्द का परिभाषित, हानि शब्द को परिभाषित किया गया है इस अधिनियम के तहत। तो याद रखिएगा, हानि जो है शारीरिक, मानसिक नुकसान, आर्थिक नुकसान व प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाना सभी आ जाएगा इसका आंसर। आगे बढ़ते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अधिनियम अनुसार पहचानकर्ता से क्या तात्पर्य है? ऑप्शन ए देखते हैं, वह व्यक्ति जो टोनही को पहचानता हो। ऑप्शन बी, वह व्यक्ति जो काला जादू जानता हो। ऑप्शन सी, वह व्यक्ति जो किसी अन्य व्यक्ति को टोनही के रूप में उपदर्शित करता हो। ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो निश्चित रूप से दोस्तों इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, वह व्यक्ति जो किसी अन्य व्यक्ति को टोनही के रूप में उपदर्शित करता हो पहचानकर्ता के रूप में जाना जाएगा। इसमें जो है धारा दो के दो उपधारा के तहत अर्थात दो दो के तहत बताया गया है इस पहचानकर्ता का परिभाषा जो है दोस्तों, उसके अनुसार इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी होगा साथियों। हाँ, इसका आंसर जो है ऑप्शन सी होगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी व्यक्ति द्वारा किसी अन्य व्यक्ति को टोनही के रूप में पहचान करने के लिए दंड का प्रावधान कहा गया है साथियों। तो निश्चित रूप से साथियों पहचान के लिए जो दंड का प्रावधान है याद रखिएगा ऑप्शन बी है इसका आंसर, तीन वर्ष का कठोर कारावास साथ ही साथ जुर्माने का प्रावधान है साथियों। पहचानकर्ता के लिए जो है तीन वर्ष का कठोर कारावास और साथ ही साथ जुर्माने का प्रावधान है साथियों। इसका पूरा कॉन्सेप्ट देखना है साथियों तो इसके पहले वाले वीडियो पर जरूर विजिट करें ताकि यह जो प्रश्न है और अच्छे से समझ में आएगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। छत्तीसगढ़ टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 के अंतर्गत यदि कोई व्यक्ति किसी भी माध्यम से टोनही के रूप में किसी की पहचान करता है तो उस व्यक्ति के लिए दंड दिया जाएगा। तो निश्चित रूप से दोस्तों इसमें जो ऑप्शन देखते हैं तो तीन साल का कठोर कारावास और ऑप्शन बी है जुर्माना, ऑप्शन सी है उपर्युक्त दोनों और ऑप्शन डी है मौखिक चेतावनी। तो निश्चित रूप से अभी हमने ऊपर चर्चा भी किए, चर्चा के दौरान बता भी डाले थे कि तीन साल का कठोर कारावास साथ ही साथ जुर्माने का भी प्रावधान है, इसलिए जो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी होगा साथियों, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 के अंतर्गत यदि कोई व्यक्ति किसी को टोनही कहकर उसे प्रताड़ित करता है तो उसे इस अधिनियम की कौन सी धारा के तहत पाँच वर्ष के कठोर कारावास का प्रावधान है? तो याद रखिएगा साथियों, इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी होगा साथियों, याद रखिएगा धारा पाँच के तहत बताया गया है किसी भी इस अधिनियम के तहत यदि किसी महिला को या किसी व्यक्ति को टोनही या टोनहा कहकर प्रताड़ित किया जा रहा है तो उसके, उसको धारा पाँच के तहत पाँच वर्ष का कठोर कारावास और साथ ही साथ जुर्माने का प्रावधान रखा गया है दंड के रूप में। आगे बढ़ते हैं साथियों, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, टोनही के पहचान के लिए दंड प्रावधान किस धारा में किया गया है? तो याद रखिएगा साथियों, टोनही के पहचान के लिए जो है साथियों ऑप्शन ए जो है इसका आंसर होगा धारा चार के तहत टोनही के पहचानकर्ता को दंडित किया जाएगा, वो भी तीन वर्ष का कारावास और तीन वर्ष का कठोर कारावास, साथ ही साथ जुर्माने का प्रावधान है साथियों। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम श्रेणी के न्यायिक मजिस्ट्रेट को किस धारा के अंतर्गत सुनवाई का अधिकार है? तो याद रखिएगा साथियों, इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी होगा साथियों, धारा नौ के तहत प्रथम श्रेणी के न्यायिक मजिस्ट्रेट को जो है सुनवाई करने का अधिकार है, इसलिए जो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी होगा साथियों, याद रखिएगा। और प्रथम श्रेणी के न्यायिक मजिस्ट्रेट को ही इस अधिनियम का सुनवाई करने का अधिकार है, याद रखिएगा। उससे नीचे के मजिस्ट्रेट या न्यायालय को बिल्कुल भी अधिकार नहीं है साथियों, याद रखिएगा ये भी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 बनाने का मुख्य कारण, मुख्य कारण पूछा जा रहा है साथियों। तो ऑप्शन ए देखते हैं, छत्तीसगढ़ में टोनही से जुड़े बढ़ते अपराध को रोकना। इस ऑप्शन बी देखते हैं, इस बुराई को दूर करने के लिए प्रचार प्रसार एवं को एवं समझना। और ऑप्शन सी देखते हैं, जादू टोना एवं झाड़ फूक जैसे अंधविश-, अंधविश्वास को रोकने के लिए। और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो निश्चित रूप से इसमें का जो है तीनों ऑप्शन सही हैं, ए बी सी, इसलिए इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी होगा साथियों, इसका आंसर जो है ऑप्शन डी होगा। आगे बढ़ते हैं, छत्तीसगढ़ टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 के अंतर्गत समस्त अपराध विचारणीय होंगे। इसका ऑप्शन देखते हैं, प्रथम श्रेणी न्यायिक दंडाधिकारी द्वारा, ऑप्शन बी जिला न्यायालय द्वारा, ऑप्शन सी कुटुंब न्यायालय द्वारा और ऑप्शन डी देखते हैं किसी भी न्यायालय द्वारा। तो निश्चित रूप से दोस्तों हमने ऊपर अभी चर्चा किए हैं कि प्रथम श्रेणी, प्रथम श्रेणी न्यायिक दंडाधिकारी के द्वारा ही विचारणीय होगा और धारा नौ के तहत विचारणीय होगा, याद रखिएगा साथियों। तो निश्चित रूप से इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए होगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 की किस धारा में पीड़िता को मुआवजा देने का प्रावधान है? तो याद रखिएगा साथियों, मुआवजा देने का जो प्रावधान है वो धारा तेरह की तहत है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, पूछा जा सकता है। धारा तेरह के तहत जो है पीड़िता को मुआवजा देने का प्रावधान है, याद रखिएगा। इसका आंसर ऑप्शन बी होगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 के अंतर्गत किए गए सभी अपराध होंगे। याद रखिएगा, ऑप्शन ए देखते हैं संज्ञेय और अजमानतीय, ऑप्शन बी है असंज्ञेय और अजमानती, ऑप्शन सी है संज्ञेय और, और जमानती और ऑप्शन डी है असंज्ञेय और, और जमानती। तो निश्चित रूप से दोस्तों हमने इसके पहले वाले वीडियो में चर्चा भी किए थे, इस टाइप का जो क्वेश्चन रहेगा इसमें पूछा जा सकता है। इस, इस जो है लाइन को याद रखिएगा, संज्ञेय और अजमानती अजमानती को। तो याद रखिएगा साथियों, इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए होगा, संज्ञेय और अजमानती जो है इस अधिनियम के जो सभी अपराध के अंतर्गत जो शब्द महत्वपूर्ण शब्दावली यूज किया गया है वो संज्ञेय और अज अजमानती शब्द का उपयोग किया गया है, याद रखिएगा। इसके पहले वाले वीडियो में हमने इसका कॉन्सेप्ट देखे भी थे। आगे बढ़ते हैं साथियों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस अधिनियम के प्रावधानों के क्रियान्वयन हेतु नियम बनाने की शक्ति किसको है पूछा जा रहा है साथियों। तो चूंकि साथियों ये जो है स्पेशली हमारे छत्तीसगढ़ राज्य के लिए है, तो याद रखिएगा इस छत्तीसगढ़ राज्य के लिए ये अधिनियम पारित किया गया था, राज्य के विधानसभा के विधानसभा के सदस्यों के द्वारा पारित किया गया था। तो निश्चित रूप से दोस्तों यह जो है राज्य सरकार को जो है इसका क्रियान्वयन हेतु नियम बनाने की शक्ति प्रदान की गई है। तो याद रखिएगा इसका जो इसका जो आंसर होगा साथियों राज्य सरकार होगा, ऑप्शन ए होगा। तो निश्चित रूप से दोस्तों हमने आज जो है इस वीडियो में टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम संबंधी महत्वपूर्ण एमसीक्यू किए। इसी प्रकार इस भर्ती से रिलेटेड अन्य टॉपिक इसके नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए आपका अपना चैनल TEACHERSHIP। धन्यवाद साथियों।